शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को YouTube पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। लॉकडाउन में सब्जियां बिक नहीं रही, इसी कारण मजबूरी में किसानों को अपनी सब्जियां जानवरों को खिलानी पड़ रही है।
लॉकडाउन के चलते सभी सब्जी खेती करने वाले किसानों पर आर्थिक संकट मंडराने लगा है। खेती के लिए पहले ही कर्ज ले चुके किसानों को सब्जियों की कीमत नहीं मिल रही। नतीजा यह है कि कर्ज चुकाना तो दूर, वे फिर से उधार लेने को मजबूर है। कुही तहसील के राजोला गांव में सब्जी की खेती करने वाले किसान खासे परेशान हैं। उनकी परेशानियों का यह आलम है कि अपनी फसल जानवरों को खिलानी पड़ रही है। लॉकडाउन के चलते सारे सपने टूट गए हैं। खेतों में लगी फसल सड़ने लगी है क्योंकि खरीदार ही नहीं मिल रहे। खरीदार मिल भी जाए तो फसल की कीमत नहीं मिल रही है। किसानों का कहना है कि उनकी लागत भी नहीं निकल पा रही है। यही वजह है कि अब किसान जानवरों को फसल खिला रहे हैं। राजोला गांव के भुक्तभोगी किसान चेतन वैद्य का कहना है कि एक किसान अपनी फसल तैयार करने में कई महीनों की मेहनत लगाता है। उसे उम्मीद रहती है कि इस फसल से वह कुछ पैसे कमा लेगा, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। इसी वजह से सब्जियों के बराबर दाम नहीं मिलने के कारण वह स्वयं खड़े रहकर जानवरों को अपनी फसल खिला रहे हैं। corona वायरस के संक्रमण को रोकने में व्यस्त जिला प्रशासन भी इस ओर ध्यान नहीं दे रहा। अगर लॉकडाउन और बढ़ाया जाता है तो आने वाले समय में हालात और खराब होंगे।